प्रिया रामस्वामी नाईकर, नारानागरू, संत गाडगे, मानुर कार्शी राम, रामसुरू बर्माजी, पेरिया ललेई शिंग्यादो, सहीज जग्देव बाबू, आधी की विचारधारा को आगे बढ़ाने का मैं प्रियाश राजीर के अपने शुलवाती दोर से करता तला रहा हूं, यही सोर्च करके मैं समाजबादी पार्टी को भी लगातार मजबती प्रतान करने की कोशिश की, लेकिन कुछ लोग जो यथा इस्तिद्वादी सोच में बिस्वास करते हैं, समय समय पर वो कहीं न कहीं इस विचारधारा को रोकने का दूस्वास कर रहे थे राष्टी अधर्चकले श्यादोजी को सारी बातों को अगद भी कराया, लेकिन उनकी मौन स्विक्रती और इस बात की प्रतीक हो गई, कि प्रगस्षील विचारधारा में बाधग बनने वाले लोग कहीं न कहीं उनकी सहमती की आधार पीशब कर रहे थे, अन्था बहुत पहले अनुसासन हिंता के आरोप में उन पर करवाई करनी चाहिए थी, नहीं किया, तो मैंने फैसला किया, कि जब मैं समाजवादी पार्टी के महासरी पर से छोड़ रहा हूं, तो मुझे प्रत्वी सुझता भी त्याग देनी चाहिए, और चुकि समाजवादी पार्टी क प्रत्यासी की रूप में उत्रप्रदेश बिधान सभा निर्वाचन छेतर से मैं उत्रप्रदेश की बिधान प्रश्टत में भी सद्रश निर्वाचित हुआ था, तो नेतीता की आधार पर मैंने सद्रश बिधान प्रश्टत पर से भी आज त्याग पत्र देने का फ्रस् ज़ादय जी को भ्यद्ध दिया है और विद्धान प्रसत की सपसे त्याग पत्र का पत्र में सिभबप्रस थिश्मक्षा निश्वचा को भ्यदा निए क्योंकि स्वक्ष drops में में विश्वास करता हूं भैक और स्धान्तिक रूप से मैं किसी इतकराने का पर दर रहा हूँ यह ठेखराफ पहले भी होती रही है आज अलग होने का कान भी बैचारिक मन्वेद ही है अखलेश जादोजी से मेरा बैचारिक मनभेद हुआ है समाजबादी पार्टी से मेरा बैचारिक मनभेद है मनभेद नहीं है क्योंकि समाजबादी पार्टी के नेता अखले शादर जी को भी देखा मैं यह समाजबादी विचार धरा के बीद जा रहे हैं जबकि नेता जी स्री मुलायम सिंह अदोर के साथ भी मुलायम सिंह अदोर जी की विराशत समालने वाले लोग नेता जी मुलायम सिंह अदोर की विचार धरा को भी ठीक से अनकर नहीं कर पा रहे हैं यह दुख की बात है अब मैं इस देश के दलितों, आदबासियों, पिछणों, गरीबों, मजलूमों, किशानों, अल्पसंक्यक समाज के लोगों के सम्मान, स्वाहिमान की लडाई के साथ साथ, सत्ता सासन में हिज़दारी की लडाई लड़ता रहूँगा मानुवर कार्शी राम जी के बताय रास्ते पर चलते हुए, सामाजिक परिवर्तन आंदुलन के कारवां को आगे बढ़ने का मेरा प्रयाश रहेगा इसी क्रम में मैं 22 फरवरी 2024 को दिल्ली के तार्गर्टोरा इस्टियम में जिसमें मुख्यर्दित के रूप में कार्श में मुझे समलित होने का मौका मिल रहा है वहाँ पर कार्यकरताओं से राश्मारी करने के बाद मैं पार्टी बनने का अपना फैसले का उद्धोर्श भी करूँगा अब जब रणभेरी बच चुकी है तो स्वाहई ग्रूप से समाज के अंतिम पाइदान पर खड़े अनतिम बेक्तिकी चाहत के अनरूप उसके सम्मान, स्वाहईमान, हिस्दारी के लाई अब लगातार आगे जारी रहेगी क्या आपने कार की अखिलेश अगर जो समाजवादी विचार धरा थी उसके विप्रीद जा रहे थे क्या यही वज़े है कि समाजवादी आपका जैसे इस्तीफा दिया राश्टिमा सचेफ पत्स से उसके बाद सलीम शेरवानी हो या और घटक दल के साथी पल्लवी पटेल सबने ये पीडिये वाली जो बात है उठाई लेकिन उसके बावजूद उसका कोई जाधा असर नज हुआ है जब भी राश्टे पर आएंगे में का स्वागत रने कोशिश करूँगा लेकिन फिरहाल अभी पूरास्ते से भटके हुए हैं यहां तक कि नेताजी मुलाइम सिंग्यादो कि विचार धारा को भी मजाग उड़ा रहे हैं आज कि कहने के लिए तो आपने को कहते है है कि हम से कुलर हैं धर्मिर प्रिक्ष हैं लेकिन कहीं ने कहीं वो भी मनवादी ब्युस्ता की शिकार हैं इसलिए हमने फैस्टा जिया है इस देश में गरिबों कि राई रने का आजबार्शियों दर्बतों पिष्ड़ों किशानों मद्दूरों गरीबों के स्रमान स्राह इमान की आवाज बुलंद करने का और उन्हें सत्रस्वासर मेंसेदारी देने का माना जाए कि जो राष्टी सोशिट समाज पार्टी है उसके बताव राष्टी अद्द्रक्ष आप आव इस लड़ाई को आगे बढ़ाएंगे जिसकी आप गोश्टा शेदारी समाज पार् कि बावसाब ड्यक्टर अमिर्कर जुतिवाफ ले मानुर काशियाम जी की विचार धारा पर लगतार काम किया हूं लंबे अर्ष्ट तक बोजन समाज पार्टी में काम किया भिन भिन अन्य दलों में जहां भी रहा हूं मैं कभी भी विचार धार से हटा नहीं विप्रीत प्रस्टियों में रहकर के भी मैंने इस विचार धारा को आगे बढ़ाया हूं समाजवादी पार्टी में भी इसी विचार धारा के साथ यह कंभी करने का इजुदे कि मैं आयूँ ठाट्विदादया था लेकिन परस्तियां के अञ्वी नहीं लहीं को कि जिसके नात्य अज मनें समाजवादी 1 पर्टी की कि प्रेंगी संसर से बीस्तिफ़ा दिया तो स्वाही रूप से जब हमारी थाती महापुरिशों की विराशत विचारधारा मिशन है तो उसको आगे बढ़ाने का काम मजबूती के साथ मैं अवर सिक्रूंगा देखे नहीं राम गोविन चौधरी बहुत ही बरिष्ट निता है उनका मैं पहले भी समान करता था आज भी समान कर रहा हूं और जब एक साथ एक पार्टी में नहीं थे तब भी मैं उनका समान करता था इसलिए मैंने पहले भी कहा बैचारिक मनभेद अलग है आपसी मनभेद अलग है हम वो बहुत बरिष्ट नेता हैं हम उनसे बात रहेंगे उनकी जो भी चाहत होगी मैं उसके अनुरूप कदम उठाओंगा अभी इस दिसा में कोई बात नहीं हुई है इसलिए पहले से किसी प्रकार का फोरकाश करना उचितनी समस्ता हूं प्रफेसर राम गोपाल की बहुमिका पर सवाल खड़े कि पल्लवी पटेल ने कहा कि जिस तरह से उनको लेकर ये बाशा का प्रियोग किया गया उसके बद आपके बयानों को तो क्या लगता है कि उनकी जो पॉलिसी है वो पीडिये के रिप्रीत है देखिए कुल मिला कर के हमने इतने कम समय में इस बात वाद्यन किया कि जब तक प्रफेसर राम गोपाल जी मत पून भूमिका में समाजबादी पार्टी में रहेंगे तब तक समाजबादी पार्टी पर इसी प्रकार का गहरा लगा रहेगा कुल मिलाकर ओम प्रकार्श राजबर जी हमारे छोटे भाई हैं वो हमारी बढ़ाई करें, हमारी बुराई करें हमें कुछ भी कहें सब माफ है क्योंकि उनको राजनीत में अभी मैं बहुत अत्कचरा समझता हूँ इसलिए उनके किसी बयान पर मुझे गुस्ता नहीं आता है